नमस्कार जैस्री राम आप देख रहें डिवाई 365 और भारत में बहुत बड़े बड़े साथुसंत महात्मा है और बहुत सारे महत्माओं की कथा आपने सुनी होगी देखी होगी लेकिन भारत के सबसे छोटे महन के बारे में क्या आप जानते हैं आज असम आये हैं भारत के स स्वागत करते हैं डिवाई 365 में तो महन जी का नाम है पूरा नाम है सूरजदास जी बाल मोहन सूरजदास जी और राघवदास जी तो महन जी आपका मैख्या की धरती पर आये है तो आपको कैसा अनुभब है आपका हम अयोध्या से कमाख्या आए हम दर्सन की हैं माता जी क बहुत दिब्वे था, हमको बहुत अच्छा लगा, और सभी लोग आए यपील ही हैी फिसे लोग दर्शन करें, और मुऊल बहुत सांति मिलती है, और बहुत आनंदा आता है आप पहली बार असन्व आए हैं या इस से पहले भी आप असन्व आए हैं? की अद्धिया ची की इंद उन्होंने धारन किया हुआ है और गले में चंदन की माला है तो महन जी आपने क्या सोचा महज आपकी उम्र बारा साल की है तो जैसे कि हमने सुना है कि आपने आठ साल के उम्र से है ये राह चुन ली थी आपने ये राह आखिर क्यों चुनी मतलब हम पांच भाई थे तो चार भाई हमारे गुजरात में काम करने चले गए और सुरू से हमारे घर में पूजा पाट होता रहता है तो हम सुचे क्यों ना हम भगवान की शेवा करें और हम सुरू से ही लोग कुसकांड देखते थे तो हम सुचे जब भगवान इतने चोटी चोटी रूप में आकर इतना बड़ा काम कर सकते हैं तो क्यों ना हम सब लोग भी आगे आए तो महन जी आपका रूटीन भी वैसा ही होगा आप रोज कैसे क्या करते हैं आपकी कारिय शाली क्या है जी शुबह उठना पाथ-चार बजे उसके बाद असनान ध्यान करना नावान का सिंगार करना आरती पूजा करना भोग लगाना फाट करना आप सुबह चार बजे उठ जाते हैं जी रोज और कितने बजे सो जाते हैं आप दस भी बज जाता है ग्यारा भी बज जाता है फिर हमका आँख खुल जा जाते हैं सुबह के चार बजे प्रभू मतलब कभी-कभी जैसे लगता है कि थके हैं थोड़ा लेट हो जाएगा तो पर भूजा कर, मतलब जैसे लगता है को dość सिर पे हाथ फेर रहा याए फिर आप उर जाते हैं फिर आप दिन की शुरू आप कैसे करते हैं पूजा पार्ट करते हैं फिर शनाम ध्यान फिर भगवान का शिंगार पूजा पार्ट भोग लगाना आर्थी करना फिर पार्ट करना रोज आप महाराजी आप ऐसे ही बस्तर धारंग करते हैं जी या रोज और आपको पसंद है और आपकी उमर के जितने चोटे-चोटे बच्चे हैं वो तो जीन्स, टी-शिर्ट वगेरा पहनते हैं आपको वो सब नहीं पसंद? महांती जी आपसे इतमे एक बात आपसे पूछना चाहूंगी, आजकल के जो बच्चे हैं वो अपने पेरेंस की बात, अपनी मम्मी पापा के बात बिल्कुल नहीं सुनते हैं और उन लोगों को लट लग गई है मोबाइल की, तो इनमें आप क्या संदेश देना चाहें? हम इस अंदेश देना चाहेंगे कि वो बच्चों की गलती नहीं, वो बड़ों की गलती है, क्योंकि बड़े कोई काम करने रखते हैं, तो बच्चे को छोड़ देते हैं, उनको साथ रखना चाहिए, उनको सीखाना चाहिए, उनको पढ़ाना चाहिए, लेकिन आजकल हम दे कमिनी अपने आप अपने कहा तक की पढ़ाई की यहां वी जानतों किया सब्सक्रिथा है त्हुंत मुझे कर लेके इस सेढ़ी सलगें आप साथी कॉजा पाठ्थम कर लेते हैं उसके बाद समय भी बच्चता है तो थोड़ा सा गोशिवा करने के बाद चले जाते हैं आश्रम भी पढ़ाई करते हैं उसके बाद फिर आते हैं तो फिर संधिया पूजन पाठ होता रहता है पूज़ा पाट आप कैसे करते है यह साहम को आते हैं तो हाथ पैर धुलते हैं फिर उसके बाद तिलक करते हैं फिर मंधिर खोलते हैं इसे दुपार निजल के पाट खोलते हैं फिर पाट करते हैं कोई कार Вас hazam क्वार्ट के हनुमान गरी से लगा है असाम में पहली बार आएंग और असम की अलवा भी भारत के कहां पर गए हैं वेसे तो भी बहुत जगह करने गए है उसके बाद आपको कैसा लगता है बहुत अनंद दाता है और हम सब लोग में कार्डिस से यहां आये हुए हैं वार पेटा में जिला में शुकावड की यत्रा है तो दो हजार वो पांच-छे से ही हो रही है और हम सब लोग उसमें चेप गेश्ट हैं आई हुए है 500-600 लोग की वहां यात्रा निकलती है तो यहां की जनता से यही अनरोध है कि वह पेँचफित बने हैं तो बर्पेटा में आप सोमबार को चीप गेश्ट बन लोग में वहां द्या है आने के लिए और हम भी जाएंगे वहां मुलाकात होगी कि शिष्टाचार मुलाकात होगी उसके बाद यहां के स्पी जी जो है उनको भी बुलाया गया है गुर्ण साहब को भी निमंतर दिया है तो सबसे यही अनुरूद है कि सभी लोग आईए और शहियों किजिए और यात्रा को शफर बनाईए तो आपकी अस्थम के मुख्य मंत उस दुआरे में कुछ बताईए हमारे दर्शकों को महराजी जो हमारे यहां के मुख्मंत्री जी है मानिया दितनाथ योगी जी वहां के शेम है और उनको मतलब हमीशने बच्चों से सबसे लगाओ होता है तो कभी भी आगर अध्या आते रहते हैं तो हम सब लोग को अगर है अध्या ज़िदी जाना चाहते हैं होर्य शेवां कि रहा है और उसके को एकर समय बच भी रहा है तो जो सब लोग करsz ऑन करेंगे अब सिल नहीं करेंगे योगी जी के तरह नहीं करेंगे योगी जी के तरह रहेंगे। पूछ कर उन्हीं की राफियन चलिए आप अनुमान जी के बड़े भक्त हैं आप कह सकती हम तो अपने आपको छोटी ही भक्त मानते हैं नहीं आप हनुमान जी का कुछ भजन हमें हमारे दर्शकों को सुने अंगा के सुना दीचे भजन गाएं की उनका कुछ भी चलेगा सुन नमामी बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया इतने छोटे से महन के मुह में सुनकर बहुत ही क्यूट लग रहा है जो भी पेड़न जो भी भाबग हमें देख रहे हैं डीवाई-3-6-5 को देख रहे हैं वह भी अपने बच्चे को सोचते होंगे कि आप जैसे ग्यानी बनाए लेकिन आजकल के जो बच्चे हैं बिगरते जा रहे हैं और मौडन होते जा रहे हैं और उन लोगों का पूजा पाट के उपर बिलकुल भी ध्यान नहीं है उन्हें क्या बोरेंगे हैं तो आपको अपने बच्चे की साथ बैठना चाहिएक उनके हाल पर ऊच्छना चाहिए कि क्या आप सोच रहे हैं क्या act बदल सकता है तो जो बच्चे है जो जिसको ज्ञान की ज़रूरत है तो वह महान जी से सीख सकते हैं कि किस से आप ले सकते हैं और ज्यादा मोबाइल बिल्कुल भी मत देखिए, अगर आपको 5-10 मिनिट समय मिल जाता है, तो धार्मी कामों पर लेगिए, पूजा पाठ करिए, महान जी भी आपको वही संदेश आपको देए रहे हैं। तो महान जी, थोड़े से राजनीती की बाद भी आपसे कर लेते हैं, आप राजनीती में भी बहुत बड़े बड़े बात करते हैं। आदेश किया है कि आप सब लोग यह मतलब सो यात्रा नहीं है, यह कामर यात्रा इसमें डीजे बज़ सकता है, मतलब दंगा फसाद नहों और सांती से अपना कार्य पूंड करें, शफ़ा करें। कहीं भी मतलब कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन भगवान के कारे में दखनला जी ना दीजे, अगर सपोर्ट नहीं कर सकते हैं, तो आप बुरा भी मत बताईए, यह कहना चाहेंगे। आपको क्या लगता है कि भारत हिंदू राष्ट्र बनेगा? जी बहुत यल्द बनेगा, और बनने वाला भी है। लेकिन जो बिपक्षे वो तो मानने को तयार नहीं है। जैसे कहते हैं न, जहां राम है, वहां रावड है, तो कहां मानेगे रामड लोग? आप, योगी जी कोई जैसे आसादु दिनोवेची जी ने घेल लिया है, उन्होंने कहा है कि गावर यातुरा को लेकर, जो दुकान के सामने नेमप्रेट लगाया जा रहा है। उससे कही सारे मुसलमानों को उनकी नौकरीों से निकाल दिया जा रहा है। तो क्या अस्दु दिरुब इसे की बाते सही हैं? गलत हैं, क्योंकि वो सब हिंदु में होकर उसके बाद मांस मचीर का सेवन करते हैं और इसमें कामर यात्रा में हम थब लोग सुधता से कारी करते हैं तो इसलिए नेम प्लेट लगाया जा रहा है कि पता चले कि क्या बेच रहा है, क्या सही है, क्या गलत है तो आपको ये लगता है कि नेम प्लेट लगाना बिलकुल सही है ठीक है, महन जिसे हम और भी बात करेंगे लेकिन समय है छोटे से ब्रेक का और चोटे से ब्रेक के बाद फिर एक बार स्वागत है आपका DUI 365 के साथ और आप देख रहे हैं जैसे कि हमारे साथ आज मौजूद है अयोध्या के हनुमान गरी से आए एक छोटे बाल महांती जी आज हमारे साथ मौजूद है तो महांती जी फिर एक बार स्वागत है आपका ब्रेक के बाद तो महांती जी ये बात हो रही थी सभाने और जो आजकल नॉन वेज खाते हैं आप तो बिल्कुल नहीं खाते होंगे है जी हम खाते भी नहीं आप सब को यह करते हैं कि कि आप यह अच्छी वात नहीं किसी का मानस का नहीं इससे दूर ही जितने रहें उतने ही अच्छी और महांजी आपसे इस दोरान पूछाना चाहेंगे आप आयोध्या राम नगरी से आया है योध्या में फिल्हाल कैसा माहुच आयोध्या में सब बहुत खुश है परसन है और जाते है योध्या जाते हैं अपर मंदिर में दर्शन करने रोज जाते हैं पूजा पाट भी करते हैं मंगला आर्ती भी करते हैं कैसे करते हैं शुबा मतलब शुबे अगर मंगला आर्ती करना है तो सुबा शनान जल्दी करना पड़ता है चार बजे वहां पोचना पड़त तो आपको बहुत सारे भजन किर्दन भी आते होंगे कुछ सुना दीजे हमारे दर्शकों को भए प्रगट कृपाला दीन दयाला कोशल्या हितकारी हरसित महतारी मुनिमनहारी अतभुतरूपनिहारी लोचन अभिरामा तनगन शामा निज आयुत बुजचारी बूशण बन माला नन विशाला सोभा सेंदु खरारी कर दुई कर जोरी अस्तुति तोरी कही विदि करू अनन्ता माया गुन ग्याना तीत यमाना बेद पुरान बनंता करना शुक शागर सब गुन आगर जेही गाव शूति शंता शोमम हित लागी जन अनुरागी भया हो प्रगट सिरीकंता ब्रम्हांड निकाया निर्मित माया रोम रोम पत बेद कहे ममवर शोवाशी या उपवाशी सुनत दीर मत थीर न रहे उपजा जब ग्याना प्रभ मुसकाना चरित बहुत भी धिकीन चहे कही कथा शुहाई मात बुझाई जेही प्रकार शुत प्रेमुलाई मात अपने बोली सुमत डोली तजहुता ते अहरूपा कीजे शुलीला अत प्रियसीला या शुक परमयनुपा सुने बचने सुजाना रोदन ठाना हुए बालक शुरबूपा या हचेरी ते जेगा वही हरी पद पामा ही तेना पर भावा कूपा विप्रदेने सुरसिंदे ते लिए नमलुजवतार ने जिक्षाने मितनु माया गोविंगो पाल शियावल राम चंद्र कीजे तो महांदी जी बहुत बढ़िया भजन सुनाए हमारे दर्शकों को महांदी जी कहां से सीखे आप इतने छोटे से उमर में बढ़िया भजन कहां से सीखे अपने गुर्देव जी से और प्रभू हुनमान जी की किर्पा है कौन है आपके गुर्देव जी जी स्रीपदा जी महराज जी और हनुमान जी का भजन क्योंकि आपके आपके इतनी उमर में तो बच्चे नहीं सीखते इतने बड़े बड़े भजन स्रीगुर चरन शरोज रजन जी मन मकुर शुधार बरना और अगबर बिमलज सुझो धाय को फल चार बद्धेन तनो जान के शुम्रो पमन कुमार बलबदी विद्ध्या देह मही हरम कले से विकार जैहनमान ग्यान गुन शागर जैकपी सिति हुलोक उजाग रामदोत अतलित बलधा मायन जनवत्र पमन सुतनाम हाँ बेर बिकरंब जरंगी कुमत निवार शुमत के संगी कंचन बरन बिराज सुवे सा कानन कुंड़ चितके साहाथ बज्जी और धजा बिराजे कांदे मूज जनियोशाजे संकर्शुन के श्री नंदन ते जपताप महा जगवंदन बिद्यामान गुनियत चातुर रामकाजिकर बेको आतुर प्रभुचरित सुने बोगर श्या राम लखन सितामन बसिया शुक्ष रूप धर शेह दिखावा बिकट रूप धर नंक जरावा भेंप रूप धर शुशमारे राम चंदर के काश स्वारे लाइच सजीम वन लखन जीयाई से रगबेर हरश उड़ाई रखपत की इन बहुत बड़ाई तुम मंप्रे भरतें संभाई साहस बदन तुमर जसगां में असके इसरी पत कंठ लगां में संकदिक ब्रमाद मुनीसा नारस सहीत अईसा जम को बेढ़ दी कपाल जहां थे कब कोवित कैश के कहां थे तुम उपकार सुगरी हो की ना राम मिला राच पद दीना तुम्हरों मंतर भभी शन माना लंके शुर भाई सब जुग जाना जुक्सा जो जन परभान लीने उताय मदरुफल जानु परमुद्रका में लिखना ही जललादगी एच्ररना ही दुर्गम का जगत के जयते सुगम अनुगरा तुम्हरे तैर्ते राम दो आरे तुम रखवारे हो तने अग्या बिन पैसारे सब सुकला है तुम्हरी श संकत से हनमान चुड़ाँ मन करम बचन ध्यान जो लावे शब पर राम तपे स्वीरा जातिंके कास चकल तुम साजा और मनोरा जो कोई लावे शोई में जीवन फल पावे चारो जुक परताब तुमारा है पर सिद्ध जगत उजियारा शादु चंत के तुम रखवारे अश जन्मरी भक्त काई और देवता चितना दरही हनमत से सर्ब शुक करेश संकत कटे मिटे सपीरा जो शुम्रे हनमत बलभीरा जय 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 हनमान गुशाएं किरपा करो गुर देव किनाहीं जो सद बार पाट कर कोई शुटे बिन महा सुखोई जय आपडे हनमान चालिसा हुए स जिद साखी गोरी सा तुलसीदा सदा हर्चेरा कीजे नात्र दे महडेरा पवंतने संकत हरन बंगल मूरत रोब राम लखन सीता से थेड़ दे बशो सरबुप्शिया पतराम चिंद्र कीजे वमन सतहनु मान कीजे उमापति महादेव कीजे जे जे श्री सित्ता राम तो महादी जी इतने छोटे हनुमान चालिसा भी पढ़ने जानते हैं महादी जी हनुमान चालिसा बोले भजन गाए राम चरित्रमानस से भी आपने कुछ कुछ सुनाया है तो महादी जी आपने रमायन भी देखा होगा तो रमायन का कौन सा किरदार आपको बहुत अच्छ कि अच्छ पहां आपकेक जिन्हीं आपके प meillä कि सी क्रिक्ष्ष माता करते हैं करवाते हैं जै कि otor अच्छ प्रॉर्ट करोओं को Internet पूजा जीन सदीने की थी तो हम भी नहीं करेंगे अगर कि शेव तो नहीं की जो हैं वह तो आपको सन्यास लेना हैं आप रुमान जी के भक्त होंगे क्योंकि आपके पांच चारों भाई है वो हुए उन्हों ने तौ संही लिया होगा है जैसे हम पढ़ने जाते हैं हमारे गुड़ देव जी जो हैं वह बिम प्रभाल भर्मचारी हैं आप ने ने लिया है अच्छा तो हमारे महंत जी बाल ब्रह्मचारी ही रहेंगे और महंति आप ज्यश्ड एटने फिले माला पहनी हूई है तूलसी की माला पहने होए, आपको आपको सुविधह नहीं होती। नहीं, है तो हमको बहुत मुद्प्रिये हैं। एक प्रीय तो क्या-क्या माला पहने आप बताईए दोरा इस तुलसी की माला है यह परुष राम को बोट प्रसंद नहीं जी को भी अच्छा अबी तुलसी की माला है यह बागे शृधाम बाबा जी ने दिया था जी उनको जनम दिन पर गए थे चार तरीक उनका जनम दिन था और ये ये माला हमान जी की माला है यह होा और यह ये यह को चुपती नहीं है किती is a cuz कुछ नहीं चुपती है आपको मन नहीं करता कि दूसरा कुछ कपड़ा पहन लें यह सबसे प्रिया बस्त्र है आपका भगवा बस्त्र जो सनातन का विरोध करते हैं उनके लिए आप क्या बोलें कर लेंजर कि ट spor नंते है अब उनको मानते है अदेजा जो कर लोसा मालते हैं है कि यह झाल अपकी सुगिए वह नहीं के मणती हैं तो अगर आपके पीछे पढ़ जाए वह तो आपड़्यानुजी घाना ही नहीं फ्र्मी कभिताया इपके बास अच्छों कि पिलकों ड 2500 दाव लगता है और लगता एट्षा 2 साई अजब गलत करें बहुंहाट इतना वक्त दिया हमारे चैनल को कुई इतना समय ऍखएव को आऊकि दर्ती पर आए है तो तौ महन जी है अailable बहुत-वह तो शुक्रिया हमें समय देने के लिए धन्यबाद महांजी जै श्रीराम जै मंजी जै कमक्या माता की तो महांजी के तरफ से आज हमारे चैनल डीवाई 365 को अयोध्या से आए तोफे दिये जाएंगे परम पूझे हरुमान जी के तरफ से आया हुआ मंदिर का प्रशाद है ये तो हमने आज महंत बाल महंत सूरज दास और राघप दास जी से बहुत सारी बात की उन्होंने हमें बहुत अपना कीमती समय दिया महंत जी धन्यबाद आप अयोध्या हनुमान गरी से आये है डिवाई 365 चैनल को इतनी आपकी कीमती वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद महंत जी जे शी राम जे अन्मान जी जे माका मख्या जे माका मख्या